हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ सरस्वती और सरस्वती के Saras Kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज बहुत टेस्टी सी रेसिपी बना रही हूँ, जो सिर्फ बनाएँगे हम चावल से, और चावल से बनाने के बावजूद ये बहुत टेस्टी बनते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं, पक्का आपको बहुत पसंद आएँगे। तो सबसे पहले गैस पे चढ़ा दिया है एक पैन, इसमें डाल देंगे दो चम्मच सरसों ऑयल, आप रिफाइन भी ले सकते हो, चार हरी मिर्च बारीक कटी हुई और अदरक लहसुन का दरदरा कूटा हुआ, ये हमने दरदरी ही कूट ली है, इसे भी डाल देंगे। कुछ सेकंड के लिए इसे भून लेंगे, हल्का सा हम इसे भूनेंगे, हमें जलाना बिल्कुल भी नहीं है, जैसे मैं हर वीडियो में बोलती हूँ जलाना नहीं है। और एक बारीक कटी हुई प्याज हमने ऐड कर दिया, इसे भी थोड़ा सा कुछ सेकंड के लिए ही भूनना है हमें, ज़्यादा नहीं, पहले फ्राई करेंगे इसको। और इसके अलावा जो भी और सब्जियां हैं उसे धीरे-धीरे करके इसे हम ऐड करते जाएंगे। अब हम इसमें डाल देते हैं एक बारीक कटी हुई गाजर। तो थोड़ा सा गाजर को भी सॉफ्ट कर देते हैं इस तरह से हल्का सा। और इसके अलावा डालेंगे हम एक शिमला मिर्च बारीक कटी हुई। आप सब्जी जो चाहो ऐड कर सकते हो इसमें। अगर आपके बच्चे सब्जी नहीं खाते हैं तो इस तरह से खिलाओगे ना, आपको कोई भी सब्जी वो खा लेंगे। और इसका टेस्ट थोड़ा सा अलग होता है तो पक्का आपके बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। बड़े हो या बच्चे, सबको बहुत ज़्यादा ये टेस्टी लगते हैं। और सब्जियां बहुत, सबसे बड़ी बात इसमें है कि सब्जियां बच्चे खा लेते हैं किसी चीज़ के माध्यम से। और इसमें डाल देते हैं एक चम्मच टमाटो सॉस और एक चम्मच डालते हैं इसमें सोया सॉस, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर। आपको अगर रेड चिली है तो वो डाल सकते हो, मतलब जो भी है आपके पास इसे ऐड कर सकते हो। रेड चिली सॉस भी ऐड कर सकते हो, पाउडर भी ऐड कर दीजिए। अब हम इसमें ऐड कर देते हैं चावल। तो चावल को थोड़ा सा पहले हम उलट पुलट कर देंगे। और फ्रेंड्स ये जो है ना, थोड़ा ये जो नॉर्मल चावल होता है, हम वही चावल बना रहे हैं, कोई बासमती वगैरह नहीं है, नॉर्मल चावल है। नमक स्वाद अनुसार डाल देते हैं और थोड़ा सा इसमें विनेगर एक चम्मच डाल देते हैं। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो जैसे आप मंचूरियन वगैरह खाते हो ना, बिल्कुल वही टेस्ट आ जाता है इसमें और सिंपल तरीके से बन जाते हैं। इतने चीज़ें तो घर में हमारे होते ही हैं। और थोड़ी सी डाल देते हैं धनिया की पत्ती। तो देखिए आप, बिल्कुल नॉर्मल चावल से ही कितना खिला खिला सा बना हुआ है और देखने में काफ़ी प्यारा लग रहा है। देखने में कोई चीज़ अच्छा लगता है, सौ परसेंट खाने में अच्छे लगते हैं। तो कर देते हैं प्यारी सी प्लेटिंग। तो फ्रेंड्स आज की रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक करिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये हमारा फ्राई राइस बनके तैयार है बिल्कुल मंचूरियन के टेस्ट में। तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें, चाहे आप ऐसे खाएं, मंचूरियन से खाएं, जैसे भी चाहें इसे इंजॉय कर सकते हैं। तो ये रहा बनके बिल्कुल तैयार है। आप लोग फटाफट जा।